फ्रेंड्स मैं आज आपके साथ शेयर करने वाली हूँ पालक तड़ का रेसिपी धाबा स्टाइल और यह बहुत ही टेस्टी सबजी बनती है और आपने हमेशा आलू के साथ बनाया होगा लेकिन एक बर आप इस तरह से बनाईएगा बहुत ही टेस्टी लगती है और इसमें बहुत टेस्टी बनी थी तो मैंने सोचा कि चलो फिर मैं आप सब के साथ भी शेयर करने के लिए बुझे तो बहुत पसंद आई है तो इसलिए मैंने इसको बनाया है हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बेक टू मारी चैनल पुस्पलता कीचन को सब्सक्राइब कीजे बैल ब मैंने ले लिया है यहां पर मैंने टू टोमेटो लिये हैं उनको चॉप करके मैंने ले लिया है यहां पर जिंजर लिया है मैंने ग्रेट किया हुआ ओनियन चिली और गार्लिक लिया है चॉप करके तो और ओनियन को स्लाइस है अब हम लेंगे और ओयल में हमने डाला है जीर ताकि वह अच्छी लगती है खाने में जब आती है तो इस तरह से हमें इसको भून लेना है और गोर्डन ब्राउन होने तक उसके बाद यहां पर हमने डाला है हल्दी 1 फोर्थ इस्पून और 1 फोर्थ मैंने रैच चिली पाउडर डाला है और उसके बाद इसमें मैंने डाला है झाले थोरा भूना हुआ जी आर का पाऊडर और उसके बाद हम इसा इसको मिला लेंगे और मिलाने के बाद इसको थोड़से अच्छे से भून लेंगे हम तो आप देख सकते हैं और हमारी आनियन भून गई यहां पर आप हैं पहल इने बून लेने हैं ऐसके बाद हम ने यहां पर डाल जूँद करके पालक लिए था तो कर लिया हैं तो यहां पर मैने मीक्स कर लिया है और उसके बाद मैं इसको inter कवर कर लिए Anda तो यहां पर मैंने कवर कर लिया है और उसको एक दो बार हमें देखना है जब थोड़ा गल जाएगा उसके बाद हमें इसके अंदर टोमेटो को अट करना है इसमें ग्राइंड करके नहीं लेना है और थोड़ा हमें इस पर साल्ट एट कर देंगे ताकि टमाटर अच्छे से फटा फट तो आप देख सकते हैं हमारे सब्जी बन रही है और टमाटर भी थोड़े थोड़े गल गये है और उसके बाद हमें इसी तरह से एक बाद मिक्स कर लेना है और फिर थोड़ा दिर और हम इसको कवर कर लेंगे और बहुत जटपट बनती है फ्रेंड से सब्जी औ और बहुत अधिक टाइम भी नहीं लगता है तो आप जरूर बनाईए ये मुझे तो बहुत पसंद आई और आप भी बना के देखिए आपको कैसी लगती है तो बताइएगा जरूर कमेंट बॉक्स में कि आपको कैसी लगी तो यहां पे आप देख सकते हैं पालक टोमेटो सब अच्छे से गल गया है बहुत अच्छे तरीके से और सबजी का कलर भी बहुत अच्छा आया है और सबजी रेडी हो गई है तो मैं सर्व कर रही हूं तो यहां पे एक बाल लिया है मैंने और हमें इसी तरह का रखना है बिल्कु ड्राई नहीं करना है तो अभी हम आप बताईएगा और यह आप रोटी पराठे और राइस सबी के साथ खा सकते हैं लेकिन पराठे के साथ बहुत टेस्टी लगता है तो आप भी इसको ट्राइ कीजेगा और कमेंट बॉक्स में जरूर बताएगा आपको कैसी लगी तो फ्रेंड्स अगर आप मेरे चैनल पर न सेपी के साथ थैंक्स पर वाचिंग माई वीडियो बाई बाई फ्रेंड्स टेक कर स्टेप इस्टे होम इस्टे सेफ बाई बाई